सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, साथ ही प्रेस करें इस बैल आइकन को हमारा वीडियो सबसे पहले देखने के लिए वीडियो के नीचे दिएगे लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं छार खंड की राजधानी राची में सिच्वेटेड बिर्सा मुंडा एयरपोर्ट के बारे में भारत देश के कई सहरों में विश्वस्तरिय एयरपोर्ट का निर्मान हुआ है जहां रोजाना सैंक्डों विमाने आती हैं जाती हैं आती हैं तथा जाती हैं लोग अपनी समय के बचत है तो इन विमानों का इस्तमाल करते हैं जारखन की राजधारनी राची भी उन्ही सारे बड़े केंद्रों में से एक होने जा रही है जहां अलग-अलग स्रेनी के विमानों की आवाजा ही इन दुनों का भी बढ़ी है दिखा जाए तो राची सहर का नजारा रात के वक्त बहुत ही अद्बोत और दर्सनिय लगता है पर्यटक सुदूर छेत्रों से यहां पर घूमने को आते हैं राची एयरपोर्ट से कोलकाता, नई दिल्ले, पटना, बैंगलोर, हैदराबाद, भूवनेश्वर और मुंबई जैसे सहरों के लिए सेधी उडाने मिलती है बिर्सामुंडा एयरपोर्ट राची सहर के केंद्र से 7 किलोमीटर की दूरी पर है 564 ठेकड में फैले इस सांदार एयरपोर्ट का रन में 2713 मिटर लंबा है प्रकृति के गोद में वसे इस सांदार एयरपोर्ट से इंडिगो, एयर इंडिया, गो एयर, विस्तारा और एयर एशिया के विमाने उड़ती है जारखंड को बिहार से अलग हुए 19 साल हो गये हैं, इन 19 सालों में जारखंड में कई उतार चड़ा हुए हैं राची सहर भी पहले की तुल्ला में बहुत ही ज़्यादा विक्सित होने की राह पर अग्रसर है राची एरपोर्ट उन्ही राहों में से एक कहा जा सकता है पहाडों, परवतों और जीलों से घिरे इस सहर का नजारा विमान से देखने पर बहुत ही सुन्दर लगता है पतरातु की घाटियां हो या सारंडा जंगल, दसम फॉल हो या नितरहाट की पठार ऐसा रमनिय द्रिश्य आप पूरे भारत वर्ष में बहुत ही कम जगह पर देख पाएंगे राची के हीनू में सिचुएटेड बिरसा मुंडा एरपोर्ट से रोजाना हजारों की तादाद में पैसेंजर्स आवाजा ही करते हैं जिसे हैंड़न कलने के लिए यहाँ पर एक टर्मिनल, छे एसकेलेटर्स, दो एरो ब्रेज और सिक्यूरिटी चेकप के लिए सेसी टीवी कैमरे, हाड़ वेर सिक्यूरिटी मसीन्स, कारगो एक्स्रे मसीन्स और एक्स्प्लोसिव ट्रेस डिटेक्शन डिवाइस से लेस है तो दोस्तों आपको राची का पिरसा मुंडा एरपोर्ट कैसा लगा हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं साथ ही वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें अपना कीमती समय देकर इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद के इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं दोस्तों अगले वीडियो आप किस सहर या किस जगह की देखना चाहते हैं यह भी मुझे कमेंट करके बता सकते हैं तो चलिए मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में जहां मैं संजीव रहूंगा मौझूद एक बहुत ही नए इंफॉर्मिशन के साथ तब तक के लिए जय हिंद वंदे मातरव